नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। कितना प्यार करते हैं तुमसे ये कहना नहीं आता, बस इतना जानते हैं कि बिना तुम्हारे रहना नहीं आता। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है उनको मेरी ओर से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए शुरू करते हैं। एक दिन तुम अपने आप से जरूर शिकवा करोगे, वक्त और हालात से नहीं कि जिंदगी सामने थी और तुम दुनिया में उलझे रहे। आप भी दुनिया के मेले में रहकर खुद को और अपने लक्ष्य को मत भूलें। अपने लक्ष्य को पाने की आग हमेशा दिल में लगा कर रखो जब तुम अपनी मंजिल तक पहुंच नहीं जाते। बदलाव के बिना तरक्की असंभव है और जो लोग अपने दिमाग को नहीं बदल सकते वो कुछ भी नहीं बदल सकते। आप भी वक्त के साथ बदलना सीखें, क्योंकि परिवर्तन ही दुनिया का नियम है। खुद को इतना परफेक्ट बनाइए कि लोग आपकी एक झलक पाने के लिए अपनी पलकें बिछा दें। दुनिया के पीछे चलना छोड़ दीजिए, कुछ ऐसा करके दिखाओ कि दुनिया आपके पीछे चलती रहे। तो चलिए अब जान लेते हैं आज के डेली राशिफल के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है लकी नंबर रहने वाला है। आज का लकी नंबर रहेगा आठ और शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा डार्क येलो कलर का। आज का दिन आपके लिए बहुत ही कुछ खास लेकर आने वाला है, ऐसे सितारे कहते हैं आपके। आपको अपने वरिष्ठों से काफ़ी अच्छी चीज़ें सीखने को मिल सकती है, यानी कि यूँ कहें तो आज का दिन आज का दिन जो है आपके लिए बहुत ही कुछ सीखने का रहेगा। लोग आपकी क्षमताओं पर भरोसा रखेंगे, आपकी योग्यता पर विश्वास भी जताएंगे। आपको बेहतर रिजल्ट लाने के लिए काफ़ी मोटिवेशन मिल सकता है। पर्सनल लाइफ में दिन आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। बस आपको जो है अपनी पीठ का ध्यान रखने की सलाह सितारे दे रहे हैं, क्योंकि आज जो है पीठ में दर्द हो सकती है किसी चीज़ को लेकर। इसके साथ ही आज ना लाभ ना हानि वाली बात रह सकती है, बल्कि नॉर्मल दिन जो है आज रहने वाला है। संबंधों में भी ठीक ठाक रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। मेहमानों का आज घर में आना हो सकता है। आज दूसरों की समस्याओं व कार्य को सुलझाने में आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका रहेगी। अपने कार्यों की अपेक्षा दूसरों की मदद में आपका ज़्यादा टाइम स्पेंड हो पाएगा, जिससे आपके लिए बेहतर सम्मानजनक स्थितियां बनी रहेंगी। लोग आप पर विश्वास करेंगे और आपका सम्मान भी करेंगे। कुछ लाभदायक संपर्क सूत्र भी आपके स्थापित हो सकते हैं।
वहीं प्रॉपर्टी और वाहन से रिलेटेड खरीदारी को लेकर ऋण लेना पड़ सकता है, लेकिन ये आपकी संपत्ति व समृद्धि में वृद्धि करेगा, इसलिए आप चिंता मत कीजिएगा, बेफिक्र होकर आप लोन लीजिएगा। लेकिन अपने नाजायज़ खर्चों पर आपको बस अंकुश लगाना है, बाकी सब कुछ ठीक है। आज आपकी नेतृत्व क्षमता भी काफ़ी तारीफ करेंगे लोग। आपको अपने काम को बेहतर तरीके से अंजाम देने में लोगों की सलाह काफ़ी काम आ सकती है। आप में से कुछ लोगों को आपकी बातचीत का तरीका काफ़ी पसंद आएगा। किसी को आपके साथ ही ज़रूरत पड़ सकती है। लोगों की मदद के लिए तैयार रहिएगा हरदम आज के दिन। खाने पीने की चीज़ों और समय का आज विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, ज़्यादा बैठे मत रहिएगा, ये आपकी सेहत को प्रभावित कर सकता है। साथ ही में आज की स्थिति आपके भाग्य को बलवान भी कर रही है, क्योंकि ग्रह नक्षत्र आपकी इस चीज़ की ओर इशारा करते हैं कि भाग्य बढ़िया रहेगा। विरोधी तत्व नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे लेकिन सफल नहीं हो पाएंगे, इसलिए निश्चिंत रहे। रुके हुए काम को पूरा करने के लिए बस आप अपना फोकस बनाए रखिएगा। जल्दबाजी और ज़्यादा उत्तेजित उत्साहित मत होइएगा, वरना थोड़ी आपको मुश्किल हो सकती है। इसलिए अपने स्वभाव में धैर्य और संयम बनाकर ज़रूर रखें। साथ ही में क्रोध और आवेश पर भी थोड़ा काबू ज़रूर करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की बिजनेस और करियर की। तो व्यवसाय के विस्तार से रिलेटेड योजनाओं पर आज काफ़ी गंभीरता से विचार करेंगे कि आपके बिजनेस को कैसे फैलाना चाहिए, कैसे एक्सपैंड करना है। अगर संभव हो तो किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह ज़रूर लें। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि हमेशा जो कोई भी अगर आपको काम करना है, नया करना है, जिसमें आपको ज़्यादा जो नॉलेज नहीं है, तो ज़रूर आप उसकी सलाह लीजिए जो इसमें एक्सपर्ट हो। ज़रा सी लापरवाही से धन रिलेटेड नुकसान हो सकते हैं। नौकरी में हल्की फुल्की परेशानियां देखने को मिल सकती है, लेकिन समय रहते आप उनका हल ढूंढने में सक्षम रहेंगे। आज आप अपनी टीम को बेहतर बनाने में भी मदद कर सकते हैं, चाहे वो टीम स्पोर्ट्स से रिलेटेड है या फिर बिजनेस के या फिर जॉब से। हर कोई आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स को पसंद करता है क्योंकि आप बहुत ही पारदर्शी किस्म के इंसान हैं। इसी के साथ ही जो है आज बस जो है इस चीज़ का ध्यान रखना होगा कि कहीं कोई ऐसी बात ना निकल जाए जिसे अगला वाला जो इंसान है कुछ और ही समझ बैठे। कार्यक्षेत्र में नई रणनीति बनाकर काम करना पड़ेगा क्योंकि वर्तमान नेगेटिव स्थितियों से अभी व्यापार उठ नहीं रहा है जैसा कि माहौल चल रहा है। नौकरी में बॉस और अधिकारियों से रिलेशन अच्छे रहेंगे। पद उन्नति होने की संभावनाएं भी आज आपकी बन रही हैं। आपके बॉस आपको अच्छा प्रदर्शन करने के लिए प्रोत्साहित भी करेंगे, काफ़ी मोटिवेट हो सकते हैं। वे जानते हैं कि आप बेहतर काम करने में सक्षम हैं, इसलिए वो अहम काम जो है वो आपको ही सौंपेंगे क्योंकि आप उनसे करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी भूमिका निभा सकते हैं।
साथ ही में जो लोग करियर की तलाश कर रहे हैं, जॉब की तलाश कर रहे हैं, उनके लिए समय मिला जुला रहेगा, यानी कि आज ठीक ठाक माहौल बना रहेगा। मिल भी सकती है जॉब और नहीं भी मिल सकती आप में से कुछ लोगों को, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, मायूस नहीं होना है। हर दिन एक जैसा नहीं होता है, वक्त बदलते देर नहीं लगती। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ में आज कहता है कि जीवन साथी के साथ संबंध आपके बहुत ही बढ़िया रहेंगे, सौहार्दपूर्ण रहेंगे। घर में वरिष्ठ व्यक्तियों का सहयोग और आशीर्वाद आपके गृहस्थ जीवन को सुख में बना सकता है। इसी के साथ ही आपका साथी आपको बुद्धिमान और आकर्षक लगता है। आप काफ़ी अट्रैक्ट हो पाएंगे आपके साथी की तरफ। वे आपके साथ अपनी बातें भी आज साझा कर सकते हैं। साथ ही साथ में आज आपका साथी चाहता है कि आप उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा प्यार करें। वे आपके लिए आपके द्वारा दिए गए प्यार से खुश होंगे। आज आपके लिए वो स्पेशल पकवान भी बना सकते हैं आपके लिए। व्यवस्था के बावजूद आप बदलते मौसम की तरह मत बदलिएगा, बस आपको घर से निकलते समय जो है वातावरण को ध्यान में रखना है। बच्चों का भी ध्यान रखिए, परिवार वालों का भी ध्यान रखिएगा। जो लोग सिंगल्स हैं उनके लिए समय जो है मिला जुला साबित होगा, बाकी सब कुछ ठीक रहेगा। बात करते हैं हेल्थ की, तो बदलते मौसम की वजह से त्वचा से रिलेटेड इन्फेक्शन जैसी संभावनाएं हो सकती हैं, खुजली हो सकती है। आप में से आज कुछ लोगों की सेहत तो बेटर रहेगी, बस डाइट चार्ट अपना प्लान करके रखिएगा। कमर दर्द में कई लोगों को दर्द हो सकती है और पीठ दर्द में हो सकती है, तो ज़रा ध्यान रखिएगा, वज़न उठाते समय सावधानी बरतनी होगी। खाने पीने की चीज़ों पर बस ध्यान रखिएगा, जैसा कि मैं रोज़ और हमेशा कहती हूँ कि बदलते मौसम के साथ डाइट प्लान हमेशा बदलते रहिएगा। तो चलिए अंत में अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपका विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है व्रत रखना चाहिए। साथ ही साथ में अगर आज छोटी कन्याओं को कुछ उपहार देते हैं तो वो भी ज़्यादा बेटर रहेगा। इसी के साथ ही आज आपको पैसों का दान करना चाहिए, कहीं सही जगह पर दान करना चाहिए, जैसे कि धर्मशाला, अनाथालय वगैरह में दान करें तो बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।